अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सो कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अपने घर पे अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। सो गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel AHMED FARAZ MALIK MBBS पर। Myself Ahmed Faraz Malik, I am a second year MBBS student at SKIMS Medical College Srinagar. So guys, जैसे कि यहाँ पर मेरे सामने अभी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में ऑनलाइन काउंसलिंग दिखाने वाला हूँ, कैसे आपने काउंसलिंग की जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है। सबसे पहला स्टेप जो कल नोटिफिकेशन आई कि रजिस्ट्रेशन जो है 19 अगस्त यानी कि आज से स्टार्ट हो गई है, उसे किस तरीके से आपने रजिस्ट्रेशन करनी है, किन किन कैसे आपने फॉर्म को फिल करना है और कैसे आपको यूज़र नेम और password जनरेट करना है ताकि आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाए। सो ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आपको मैं लाइव दिखा सकूँ आपने कैसे काम को करना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ब्राउज़र में जाएंगे, मैं गूगल में चला जाता हूँ। ऐसे आपने मोबाइल से ये नहीं करना है, आपने जो है हेल्प लेनी है डेस्कटॉप की और आप जो है नियर बाई फोटो स्टेट शॉप से ये चीज़ प्रोसेस करना। लेकिन मैं सिर्फ आपको जस्ट ओवरव्यू देने के लिए कि आपको किन किन पॉइंट्स पर क्या क्या करना है, सो इसीलिए मैं आपको यहाँ पर ऑनलाइन दिखा रहा हूँ। सो जे मोबाइल से दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर डेस्कटॉप तक साइट पर तो नहीं जा सकता। सो JKBOPEE पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। आपने पहली वेबसाइट पर यहाँ पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको यहाँ पर आप लॉगिन हो जाएंगे जे के J K BOPEE dot G O V dot in पर, ठीक। सो वेट अ सेकंड, यहाँ पर नेटवर्क थोड़ा सा वीक हो दिख रहा है मुझे अभी। सो, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को सबसे पहली प्रॉब्लम यहाँ पर ये आती है कि वो यहाँ पर इस पर क्लिक करके जो यहाँ पर दूसरी नोटिफिकेशन है ना, online registration of NEET UG twenty twenty four, यहाँ पर क्लिक करके जो है रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। मैं आपको बताऊँ, ये सिर्फ नोटिफिकेशन की जो है आपको यहाँ पर इमेज दिखेगी, इस ये सिर्फ नोटिफिकेशन का लिंक है कि आपको जो कल रिलीज़ हुई थी, ये कोई रजिस्ट्रेशन का लिंक नहीं है। अगर आपने रजिस्टर करना है देन आपको यहाँ से नीचे जो है देन आपको क्या करना होगा, यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा। Sorry, wait a second, wait a second. हाँ, यहाँ पर यहाँ देखिए आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पर आपने किस वाले बॉक्स में जाना है, यहाँ पर आपने क्लिक करना है NEET UG and AYUSH group पे, इस पे, ठीक है। फिर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा जहाँ पर आपको registration start date, last date भी आपको दिखेगी और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है जिनका आप जो है बहुत ही ज़रूरी इनको पढ़ना, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में यहाँ पर बताया गया। कुछ अच्छी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जैसे पॉइंट थ्री आपको पढ़ना ज़रूरी है, जिसमें यह बताया गया है कि तीन दिन के बाद जो आपकी यूज़र नेम password जो है जनरेट वगैरह होगा। तो ये मैं आगे आपको इसी प्रोसेस इसी वीडियो में समझाऊंगा। सबसे पहले आपने यहाँ पर क्लिक here to apply करना है, ठीक। इस पर अप्लाई करने के बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, ये इसको पढ़ के आप ज़रूर जाइएगा क्या आप इनको फॉलो कर रहे हैं। सो ये आपका समझना ज़रूरी है। उसके बाद I have read the notification, मैं इसको क्लिक करता हूँ, फिर उसके बाद अप्लाई पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक। सो मेरे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यहाँ से स्टार्ट होती है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। सबसे पहले आप क्या करेंगे यहाँ पर, first of all you will enter the NEET roll number. आपका जो नीट रोल नंबर है वो यहाँ पर सबसे पहले आप सबमिट करेंगे। उसके बाद है all India NEET UG score आपका क्या है टोटल, तो वो आप यहाँ से अगर सिक्स टेन है, सिक्स फिफ्टीन है, सिक्स फिफ्टी है, फाइव फिफ्टी है, वो आपने यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीट यूजी रैंक क्या आपकी, देखो आप जो है रैंक बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही ध्यान से भरना, क्योंकि कोई कुछ स्टूडेंट क्या करेंगे, अब जो पहला रिजल्ट आया था उनको वहाँ से जो रैंक थी वो यहाँ पर फिल कर देंगे और इस तरीके से वो ब्लंडर कर सकते हैं। सो जो नया रिजल्ट आया, अपडेटेड रिजल्ट आया, अपडेटेड मार्क्स कार्ड आपके पास है, वहीं वो वाली रैंक यहाँ पर फिल करना, पुरानी रैंक नहीं करना, ठीक। उसके बाद आती है डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ अपनी ओरिजिनल जो टेंथ के मार्क्स कार्ड पर आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद जेंडर मेल है फीमेल। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ कंप्लीशन, आपने ट्वेल्थ जो है कब कंप्लीट किया, ये आप कहाँ से ला सकते हैं ये डेट, ये आप जो है ट्वेल्थ का मार्क्स कार्ड लीजिए, वहाँ पर डेट ऑफ कंप्लीशन लिखा है, सो वो वाली डेट आप यहाँ पर भरिए। उसके बाद total marks obtained in the twelfth class, so marks maximum marks कितने थे, जैसे 500 होते हैं जेके बोस में, कितने मार्क्स आपने लिए और उसके बाद परसेंटेज कितनी थी ट्वेल्थ में, ठीक। उसके बाद आता है marks obtained in twelfth, English में कितने थे, ये बहुत ध्यान से भरिएगा, सब्जेक्ट्स ऊपर नीचे नहीं करना क्योंकि आगे आपने जो है इसी की इमेज भी सबमिट करनी है, सो यहाँ पर वो मैच नहीं होगा और आपकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल भी हो सकती है। सो इंग्लिश में कितने मार्क्स थे, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, तो वो आप यहाँ पर फिल करेंगे ट्वेल्थ में। उसके बाद आता है कैटेगरी, कैटेगरी सर्टिफिकेट जो भी आपकी, जब आप यहाँ पर सिलेक्ट पर ऑप्शन क्लिक करेंगे, यहाँ पर आएगा ओपन मेरिट, अगर एससी है, ओबीसी है, आरबी है, और लास्ट पे है S T one, S T two. S T one है ओल्ड एस टी और एस टी टू है पहाड़ी वाली एस टी। सो यहाँ पर भी ध्यान से आप फिल कीजिएगा, नहीं तो एस टी ओल्ड वाले यहाँ पर एस टी टू पर क्लिक करेंगे, सो वो एस टी ओल्ड नहीं होगा बल्कि एस टी पहाड़ी है, ठीक है। सो एस टी ओल्ड वाले वन पर और एस टी पहाड़ी वाले जो है टू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद वेदर पोजिंग सब कैटेगरी, तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई और कैटेगरी है सो अगर वो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, जैसे जो है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वालों के पास दो दो कैटेगरीज हैं, तो यहाँ पर आप जो है यस कर सकते हैं अगर आपके पास है, अगर नहीं है तो देन आप या नो करके आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद ईमेल, ईमेल वाला ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ईमेल जो यहाँ पर आप सबमिट करेंगे उसी पर आपकी आगे की प्रोसेस डिपेंडेंट है। सो ईमेल वही आप यहाँ पर फिल करना जो आपके पास एक्टिव है, जिसका password आपको पता है और जिस पे मैसेजेस कंटिन्यू आते रहते हैं, वही वाली ईमेल यहाँ पर फिल करना, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने पहले बताया enter email address which is current active, so please यहाँ पर कोई ब्लंडर नहीं करना क्योंकि सारे मैसेज उसी पर आने हैं। सो यहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन को बहुत इफेक्ट हो सकता है अगर आप गलत ईमेल यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद उसी ईमेल एड्रेस को आपने यहाँ पर कंफर्म करना है। वैलिड कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है देन यस. उसके बाद whether resident of J and K Ladakh, अगर लद्दाख का स्टूडेंट है तो वो लद्दाख पर क्लिक करेगा, जे एंड के का है तो जे एंड के पर, ठीक। उसके बाद date of issue of the domicile certificate, कब आपकी इशू हुई थी वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप देखिए, वहाँ पर जो डेट है वो आप यहाँ पर फिल कीजिए। उसके बाद आता है मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर अपना या फिर अपने पापा का अगर मोबाइल नहीं आपके पास अपना, तो पापा का दे सकते हैं, मम्मा का दे सकते हैं, जो आपके पास एक्टिव है, जो मतलब टिल कॉलेज मिलने तक आपका एक्टिव रहेगा, तब वो वाला मोबाइल नंबर आप यह दीजिएगा। और उसके बाद अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी आप दे सकते हैं अगर आपको लगता है कि पहला मोबाइल नंबर जो कभी कभार बंद भी हो जाएगा, सो अल्टरनेट मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर आता है whether interested in the SCOMS, अगर आप एस्कॉम्स में इंटरेस्टेड हैं, अगर वहाँ पर हिंदू माइनॉरिटी वाला seat code H Hindu minority student हैं वो भी यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप एनआरआई या बाहर से नॉन रेजिडेंट ऑफ इंडिया हैं देन आप इसे सेकंड ऑप्शन पर टिक कर सकते हैं। सो अगर जिसको जो इंटरेस्टेड नहीं है तो वो यहाँ से आगे बढ़ सकता है। अगर कोई ओपन मेरिट का है एस्कॉम में जाना चाहता है वो यहाँ पर किसी पर क्लिक नहीं करेगा। उसके बाद हमारे पास आता है यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड, जैसे यहाँ पर three I J four B, जिस तरीके से यहाँ पर जिस कैपिटल स्मॉल लेटर के ऑर्डर में यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे आप यहाँ पर इसको नीचे फिल करेंगे और एट लास्ट जो है आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसको सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद देखो अभी मैंने जैसे यहाँ पर कोई डिटेल फिल नहीं की थी इसलिए यहाँ पर बार बार दोबारा से वैसे ही आ रहा है। सो सबमिट करने के बाद क्या होगा आपके पास, आपको जो है यहाँ पर आ जाएगी ये सारी डाटा फिल करने के बाद आपको जो है यहाँ पर फिर ईमेल, जो आपने ईमेल यहाँ पर फिल की होगी ना, उस ईमेल पर क्या होगा, जैसे आपने यहाँ पर ईमेल जो मैंने फिल की, फिर आपने क्या करना है, बैक जाना है, कुछ टाइम के बाद आपके पास वो ईमेल पर क्या हो जाएगा, जैसे मैंने यहाँ पर अपनी ईमेल दी तो यहाँ पर आ जाएगा उनकी तरफ से नोटिफिकेशन, ठीक। नोटिफिकेशन में क्या होगा, मेरा यूज़र नेम जनरेट होगा वहीं पर। देखो जब मैं यहाँ पर जो है ना ये वाला प्रोसेस, देखो ये, ये वाला, ये वाली रजिस्ट्रेशन मैंने कंप्लीट कर दी, वेट सेकंड, जब मैंने यहाँ पर सबमिट किया तो मेरा यहाँ पर यूज़र नेम यहाँ पर बताएगा thank you for the registration, नीचे यूज़र नेम जनरेट होगा, वो मेरा एप्लीकेशन नंबर भी होगा और वही मेरा यूज़र नेम भी होगा। सो नीट वो ये ध्यान रखिएगा, जब आप यहाँ पर सबमिट करेंगे तो आपका यूज़र नेम जनरेट हो जाएगा, वही एक्ट करेगा आपका as a application number for the further process ठीक। तो एप्लीकेशन नंबर जब आप यहाँ पर आपको जनरेट यूज़र नेम आपका जनरेट हो जाएगा, फिर यहाँ पर आपकी ईमेल आ जाएगी। जब जो आपने ईमेल वहाँ पर सबमिट की उसी ईमेल पर जो है आपको मेल आएगी और वहाँ पर जब क्लिक करेंगे मेल पर आप, सो मेल पर आपको दिखेगा यूज़र नेम जो कि आपको जनरेट हुआ होगा, नीचे दिया होगा ओटीपी, और उसके बाद ओटीपी जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओटीपी जब आपको मिलेगा फिर क्या करेंगे आप, फिर आप यहाँ पर बैक करेंगे, फिर आप यहाँ पर वापस जाएंगे। सो जैसे मैं यहाँ पर वापस जाता हूँ। सो, जब आपको वहाँ पर आपको लिंक देखो ईमेल पर जब आप जाएंगे वहाँ पर आपको यूज़र नेम भी आएगा, ओटीपी भी आएगा, नीचे एक लिंक होगा। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। वेट अ सेकंड, हाँ कुछ wait a second, wait a second, हाँ कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का इंटरफेस फिर आपको दिखेगा, जो कि आपको ओटीपी यहाँ पर वही भरना है जो आपको ईमेल पर आया होगा, वो ओटीपी यहाँ पर फिल कर दिया। उसके बाद आपने यहाँ पर अपना नया password जो है जनरेट करना है। सो password यहाँ पर नया password डालना है, यहाँ पर कंफर्म करना है उसी password को। सो password को मेरी आप गाइडलाइन लीजिए कि आप जो है password को किसी पेज पर या फिर किसी नोटबुक पर लिख कर रखिए, ताकि आपको जो है आगे फर्दर प्रॉब्लम ना आए। कहीं password भूल गया तो फिर आपको जो है दोबारा से यहाँ पर बहुत ही हेक्टिक होगा सारा प्रोसेस वापस से स्टार्ट करना। सो password यहाँ पर जनरेट आपने अपना खुद सेट करना है और उसको कंफर्म करके यहाँ पर सबमिट कर देना। इस तरीके से आप जो है रजिस्ट्रेशन आपकी हो गई। फिर आपको आपको वहाँ पर मैसेज आएगा thank you for the registration, फिर आपकी यहाँ पर आईडी बन गई, क्योंकि यूज़र नेम आपके पास पहले ही आ गया और साथ में आपके पास password भी आपने जनरेट कर दिया। सो आपकी ऐसी रजिस्ट्रेशन का पहला स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाता है। फिर उसके बाद क्या करेंगे आप, यहाँ पर जाएंगे और जो भी आपको अगर फर्दर कुछ एडिटिंग करनी होगी, जैसे आपसे कहीं गलती होगी किसी पार्ट में, किसी बॉक्स में फिल करने में, then आप यहाँ पर लॉगिन सेक्शन पर जाएंगे। लॉगिन सेक्शन पर जाने के बाद क्या करेंगे आप, वेट अ सेकंड, हाँ यहाँ देखिए आप यूज़र नेम आपको जो कि आपका जनरेट हो गया था पहले स्टेप में, उसके बाद password वही डालेंगे आप जो आपने सेट किया, और उसके बाद वेरिफिकेशन कोड डाल के लॉगिन करके आपका वही जो है जो पहले जहाँ पर हम फिलिंग कर रहे थे मार्क्स कार्ड वगैरह की, तो वही आप इंटरफेस आपके सामने आएगा। सो वहाँ पर आप जो उसमें एडिटिंग भी कर सकते हैं। सो ये वाली चीज़ करने के बाद फिर जब आपकी पीएमएल रिलीज़ होगी तो पीएमएल रिलीज फिर उसके बाद यहीं पर आपने क्या करना है, upload documents. So upload document के लिए फिर से आपने यहाँ पर क्या करना है, एप्लीकेशन नंबर, यानी एप्लीकेशन नंबर वही यूज़र नेम जो आपका जनरेट हुआ है वही आपका एप्लीकेशन नंबर है, ठीक। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर फिल करेंगे और वेरिफिकेशन कोड सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने हैं। अब डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे आप यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, wait a second, wait a second, ये सभी मैं आप चीज़ें मैंने आपके लिए जो है पहले से ही तैयार रखी हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स आपने कौन से सबमिट करने हैं, सबसे पहले आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट का पीडीएफ फॉर्मेट, जेपी जी फॉर्मेट में आपने जो है यहाँ पर सबमिट करना है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। उसके बाद marks secured in the qualifying examination means आपके जो है ट्वेल्थ का जो आपका मार्क्स कार्ड है वो यहाँ पर आपने सबमिट करना है। Then date of birth के लिए आपने क्या करना है, टेंथ का मार्क्स कार्ड यहाँ पर चूज़ फाइल में सबमिट करना है। नीट रिजल्ट कार्ड फिर आपने यहाँ पर सबमिट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, compulsory service bond for the candidate belong to UT of Ladakh. So compulsory bond service bond जो आपका यूटी ऑफ लद्दाख का यूटी ऑफ लद्दाख के रहने वाले स्टूडेंट होंगे उन्हें यहाँ पर कंपलसरी बॉन्ड सर्विस यहाँ पर सबमिट करना है। और उसके बाद सब कैटेगरी अगर आपकी है तो वो भी आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। और डॉक्यूमेंट सब अपलोड करने के बाद फिर इनकी वेरिफिकेशन होगी कुछ दिन के अंदर, और वेरिफिकेशन होने के बाद आप जो है सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। फिर आपने पेमेंट यहाँ पर कर देनी है। और उसके बाद क्या होगा, जब सीट मैट्रिक्स आएगा उसकी पीएमएल रिलीज होगी, फिर आप जो है फर्दर यहाँ पर और और जो है नोटिफिकेशन आएगी कि आप जो है काउंसलिंग में चॉइस फिलिंग कीजिए। तो चॉइस फिलिंग में भी आप स्टार्टिंग में ऐसा ही आएगा कि एप्लीकेशन नंबर फिल कीजिए, तो वही यूज़र नेम डालना है, वही डेट ऑफ बर्थ और वही password जो आपने सेट किया होगा, इस तरीके से वहाँ पर चॉइस फिलिंग भी कर सकते हैं। सो बाकी का प्रोसेस जो आपको मैं सेकंड वीडियो में दिखाऊंगा जब आपकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अगर कोई भी पॉइंट में आपको प्रॉब्लम हुई हो या कोई पॉइंट आपको समझ नहीं आया हो तो आप मुझे बता सकते हैं। सो मैं आपको मैं आपके उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन ज़रूर बताऊँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ बहुत ज़्यादा हेक्टिक प्रोसेस होता है। जितना मैंने समझाने की कोशिश की है, I hope कि आपको समझ आ गई होगी। सो तब तक के लिए मैं बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।